चलिए दोस्तों बात करने वाले हैं मॉइल लिमिटेड के बारे में। बड़ी खबर के साथ में शुरुआत करेंगे दोस्तों इस वीडियो की। बड़ी हलचल आपको मॉइल के शेयर के अंदर आगे देखने को मिल सकती है। आज की अगर बात की जाए तो स्टॉक के अंदर धुआंधार तेजी आपको देखने को मिली। काफ़ी सारे स्टॉक के अंदर आज अच्छी खासी तेजी देखने को मिली है, क्योंकि जो गिरावट लगातार बाजार के अंदर दिखाई दे रही थी तो एक ब्रेक लगता हुआ नजर आया गिरावट पर और अच्छे खासे लेवल काफ़ी सारी कंपनियों के अंदर देखने को मिले। खैर अगर बात की जाए मॉइल की, तो देखिए मॉइल कंपनी के अंदर BUY BACK के रिगार्डिंग काफ़ी सारी खबरें आपको पिछले काफ़ी दिनों से देखने को मिल रही हैं। तो देखिए यहाँ पे जो प्राइस था लगभग BUY BACK का इन्होंने अनाउंस किया था दो सौ पाँच रुपये पर इक्विटी शेयर्स के हिसाब से। करंट प्राइस की बात करते हैं तो मॉइल का जो प्राइस इस समय दिखाई दे रहा है लगभग एक सौ छिहत्तर रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। तो देखिए BUY BACK अनाउंस हो चुका है और जो आज बड़ी खबर देखने को मिल रही है ये BUY BACK की रिकॉर्ड डेट से रिलेटेड है। तो रिकॉर्ड डेट भी अनाउंस हो चुकी है। तो अब जो शेयर इसके अंदर हम लोग बिकवाली करना चाह रहे थे और प्रमोटर्स वो शेयर्स खरीदना चाह रहे थे, तो अब हम लोगों को कौन सा प्राइस जो है इस कंपनी के अंदर मिलने वाला है। तो एक मान के चलते हैं, एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको समझाऊंगा। काफ़ी सारे लोग जो है BUY BACK को लेकर काफ़ी असमंजस की स्थिति में रहते हैं। उसके बाद इस खबर के बारे में बात करेंगे। तो देखिए क्या होता है कि जब कोई कंपनी प्राइस अनाउंस करती है, मान के चलते हैं कि कोई शेयर लगभग एक सौ सत्तर रुपये के आसपास इस समय ट्रेड कर रहा है। अब कंपनी अनाउंस करेगी कि लगभग दो सौ दस रुपये पर इक्विटी शेयर्स के हिसाब से कंपनी ने BUY BACK अनाउंस कर दिया है। तो अब यहाँ पे क्या होता है कि जो लोग पहले से ही कंपनी के अंदर खरीदारी किए होते हैं या फिर नई खरीदार जो कंपनी के अंदर जुड़ते हैं और वो लोग अगर बिकवाली करते हुए नजर आते हैं, चाहे वो एक सौ सत्तर रुपये के हिसाब से बिकवाली करें, एक सौ पचहत्तर रुपये के हिसाब से बिकवाली करें, चाहे शेयर नीचे एक सौ पैंसठ रुपये के हिसाब से हम लोग को दिखाई दे वहाँ बिकवाली करें, तो उनको ओवरऑल जो प्राइस मिलता है वो दो सौ दस रुपये के हिसाब से मिलता है। तो प्राइस भले ही आपको कम दिखाई दे रहा है लेकिन प्राइस आपको ऊपर का मिलता है। तो यहाँ पे क्या है कि आपको हर स्थिति में कंपनी के अंदर फ़ायदा होता है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि कितने शेयर्स का यहाँ पे BUY BACK होना था। तो लगभग तीन करोड़ अड़तीस लाख बयालीस हज़ार छः सौ अड़सठ शेयर्स का BUY BACK होना था। तो रिकॉर्ड डेट क्या है, इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस। तो जो लोग पहले से इस कंपनी के अंदर जुड़े हुए हैं या फिर नए खरीदार हैं, तो ओवरऑल इतने शेयर्स को ध्यान में रखते हुए इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक यहाँ पे अगर बिकवाली करते हैं तो आपको लगभग दो सौ पाँच रुपये के हिसाब से इस शेयर के अंदर लाभ मिलता हुआ नजर आ सकता है। क्योंकि देखिए ये खबर पहले ही पब्लिश की जा चुकी थी कि लगभग दो सौ पाँच रुपये पर इक्विटी शेयर्स के हिसाब से हम लोग को यहाँ पे लाभ मिलता हुआ नजर आएगा। अब देखिए शेयर का प्राइस अगर देखा जाए तो लगभग एक सौ पिछहत्तर रुपये के आसपास इस समय ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो दोस्तों आज के दिन तो अच्छा खासा माहौल बन चुका है और लगभग चार दशमलव छः एक परसेंट की तेजी आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिली। पाँच दिन की एक्टिविटी किस तरीके से दिखाई दे रही थी स्टॉक के अंदर, एक सौ तिहत्तर रुपये से ऊपर के लेवल दिखाई दे रहे थे, लेकिन टोटल मार्केट जिस तरीके से गिरता हुआ नजर आया था तो इस शेयर के अंदर भी गिरावट देखने को मिली थी। लेकिन नीचे के लेवल से अच्छी खासी तेजी देखने को मिली है और लगभग एक सौ पचहत्तर रुपये के आसपास ये स्टॉक आज दिखाई दिया। हाई की बात करते हैं तो एक सौ सतहत्तर रुपये तक के लेवल आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिले हैं।
लेकिन देखिए, इतना काफ़ी नहीं है कि कंपनी के अंदर आज तेज़ी देखने को मिली। ये भी जानना जरूरी है कि क्या इस कंपनी के अंदर अगर हम पहले से ही खरीदारी करते हैं तो क्या लॉन्ग टर्म के हिसाब से इस कंपनी के अंदर अच्छा खासा अमाउंट बन सकता है। छः महीने की बात करते हैं तो रिटर्न ओवरऑल नेगेटिव दिखाई दे रहे हैं। एक साल की बात करते हैं तो मात्र उनतीस परसेंट के आपको पॉजिटिव रिटर्न इस कंपनी के अंदर देखने को मिले। पाँच साल की बात करते हैं तो नेगेटिव एक्टिविटी ही आपको स्टॉक के अंदर दिखाई दे रही है। और अगर ओवरऑल देखा जाए तो ये कंपनी लिस्ट हुई थी लगभग 2010 के अंदर, तो 2010 से लेकर अब तक जो हलचल देखने को मिली है, अप एंड डाउन का ही सिलसिला आपको मोइल कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है। अब देखिए दोस्तों, अगर खरीदारी की बात करते हैं तो खरीदारी करने से पहले कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हम लोग को ज़रूर देख लेनी चाहिए। तो सबसे पहले तो ये कंपनी करती क्या है, तो मैग्नीज़ की इंडिया के अंदर लार्जेस्ट मैग्नीज प्रोड्यूसर है। साथ ही में अगर मार्केट वैल्यू की बात करते हैं तो चार हज़ार एक सौ छिहत्तर करोड़ की कंपनी है। आर ओ सी और आर ओ ई दोनों ही इस समय पॉजिटिव चल रही हैं। साथ ही में दोस्तों ये कंपनी हम लोग को बराबर डिविडेंड भी प्रोवाइड करा रही है। और अगर फेस वैल्यू की बात करते हैं तो दस रुपये की है। हो सकता है इन फ्यूचर ये स्टॉक स्प्लिट होता हुआ भी नजर आए। अब देखिए, अगर प्राइस पैटर्न की बात करते हैं तो इस समय जो करंट प्राइस दिखाई दे रहा है वो 50 डेज़ के डीएमए से ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। और यहाँ पे अगर 200 डेज़ की डीएमए की बात करते हैं तो एक सौ पैंसठ रुपये है और अगर 50 डेज़ का डीएमए देखें तो एक सौ सड़सठ रुपये के आसपास इस समय दिखाई दे रहा है। तो करंट प्राइस दोनों से ऊपर है, तो यहाँ से मजबूत संकेत हमें कंपनी के अंदर देखने को मिले। और साथ ही मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, तो कर्ज कंपनी के पास में है लेकिन लगातार इसके अंदर कमी देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं मजबूती की तरफ ये कंपनी है। यहाँ पे ये कंपनी बराबर हम लोग को डिविडेंड दे रही है। डिविडेंड यील्ड की बात करते हैं तो 4.21% के आसपास निकल कर आ रही है। पिछले कई क्वार्टर इस तरीके के दिखाई दिए हैं जिनके अंदर कंपनी की परफॉर्मेंस अच्छी खासी दिखाई दे रही है और अच्छी खासी डिविडेंड यील्ड भी है। डिविडेंड पे आउट की बात करते हैं तो 63.14% के आसपास दिखाई दे रही है। लेकिन अगर बात करते हैं रिटर्न ऑन इक्विटी की तो कम दिखाई दे रही है। पिछले तीन साल की अगर बात करते हैं तो दस दशमलव छः पाँच परसेंट के आसपास ही निकल कर आई है। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँ कि पीयर्स के अंदर पाँचवें नंबर पर ये कंपनी आती है। नंबर वन पे जो कंपनी है वो है वेदांता, उसके बाद में कोल इंडिया का नंबर आता है, तो पाँचवें नंबर की ये बड़ी कंपनी है। इसी तरीके से हाल फिलहाल में इस कंपनी के क्यू टू के नंबर डिक्लेयर हुए तो इस बार सेल्स लगभग 312 करोड़ के आसपास दिखाई दी है। पिछले बार लगभग दो सौ तिरानवे करोड़ के आसपास थी, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे सेल्स के अंदर बढ़त देखने को मिल रही है। लेकिन अगर प्रॉफिट की बात करते हैं तो प्रॉफिट लिटिल बिट गिरता हुआ नजर आया है। पिछली बार लगभग बासठ करोड़ के आसपास प्रॉफिट दिखाई दे रहा था और इस बार लगभग साठ करोड़ के आसपास ही कंपनी को प्रॉफिट हुआ है। तो देखिए प्रॉफिट के अंदर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे गिरावट है। अर्निंग पर शेयर की बात करते हैं तो ये भी little bit quarter on quarter basis पे गिरता हुआ नजर आ रहा है। अब अगर बात की जाए ईयर ऑन ईयर बेसिस की तो कंपनी किस तरीके की है। मार्च 2021 तक का डेटा अवेलेबल है। ग्यारह सौ बहत्तर करोड़ की सेल्स, इससे पहले लगभग एक हज़ार चौंतीस करोड़ की सेल्स, इससे पहले लगभग चौदह सौ करोड़, तेरह सौ करोड़। तो देखिए लॉन्ग टर्म में कहीं ना कहीं सेल्स के अंदर बढ़त देखने को मिल रही थी, लेकिन कोविड का बुरा वक्त था, लगातार गिरावट देखने को मिली। अब कुछ स्थिति पॉजिटिव इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रही है। नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो इस बार एक सौ सतहत्तर करोड़ के आसपास प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, जो कि पिछले बार लगभग दो सौ अड़तालीस करोड़ के आसपास दिखाई दे रहा था। उससे पहले लगभग चार सौ चौहत्तर करोड़ था, उससे पहले लगभग चार सौ बाईस करोड़ तक भी प्रॉफिट इस कंपनी के अंदर देखने को मिला।
साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा कि अगर कंपनी की बैलेंस शीट देखें तो बहुत ही अट्रैक्टिव दिखाई दे रही है। कंपनी के पास में फिलहाल की डेट में पच्चीस सौ अस्सी करोड़ के रिजर्व्स हैं। मार्च 2021 में पच्चीस सौ तिरासी करोड़ के आसपास थे, 2020 की बात करें तो पच्चीस सौ छब्बीस करोड़ के आसपास थे। तो देखिए लिटिल बिट तेजी हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है। डेट फ्री कंपनी है। साथ ही में अगर टोटल एसेट की बात करते हैं तो लगभग तीन हज़ार चार सौ चौदह करोड़ के आसपास निकल कर आ रहे हैं। पिछली बार लगभग तीन हज़ार तीन सौ नब्बे करोड़ के आसपास थे, उससे पहले लगभग तीन हज़ार तीन सौ एक करोड़ के आसपास दिखाई दे रहे थे। इसी तरीके से अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात की जाए तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी लगभग चौंसठ दशमलव तीन पाँच परसेंट के आसपास दिखाई दे रही है, जो कि पिछले वाले क्वार्टर में भी इतनी थी, तो कोई चेंज नहीं देखने को मिल रहा है। एफ की हिस्सेदारी की बात करते हैं तो क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पर बिकवाली दिखाई दे रही है। डी की बात करते हैं तो लगभग तेरह दशमलव एक दो परसेंट के आसपास दिखाई दे रही है, जो कि क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे यहाँ पे हमें घटते हुए क्रम में देखने को मिल रही है। पब्लिक की होल्डिंग की बात करते हैं तो बढ़त देखने को मिल रही है। साथ ही में दोस्तों बताना चाहूँगा कि फिलहाल के रेट में शेयर होल्डिंग पैटर्न तो अट्रैक्टिव है, कंपनी के अंदर कोई ऐसी वीकनेस नहीं दिखाई दे रही है। लॉन्ग टर्म में कंपनी का प्रॉफिट भी हम लोग को बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। हाल फिलहाल में जो क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पर हलचल देखने को मिली वो भी पॉजिटिव दिखाई दे रही है। तो काफ़ी सारी चीज़ें इस कंपनी के अंदर अभी तक पॉजिटिव देखने को मिल रही हैं। अब देखिए आप जानते हैं कि कोविड का बुरा वक्त था, काफ़ी सारी कंपनियों के अंदर अच्छे खासे लेवल बनते हुए नजर आए, तो इस शेयर के अंदर भी तेज़ी हम लोग को देखने को मिली, लेकिन उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग का सिलसिला लगातार बढ़ता हुआ चला गया। तो अगर यहाँ पे बात की जाए जो कि एनालिस्ट इस कंपनी के अंदर उम्मीद करके चल रहे हैं कि 2022 के अंदर बड़ा धमाका ये कंपनी करती हुई नजर आएगी, तो यहाँ पे तीन रेंज देखने को मिल रही है। हाई रेंज की बात करते हैं तो ये स्टॉक लगभग दो सौ अड़तीस रुपये तक हम लोग को दिखाई दे सकता है, यानी कि करंट लेवल से लगभग पैंतीस परसेंट का अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल सकता है। इसी तरीके से अगर मीडियम रेंज की बात करते हैं तो बत्तीस परसेंट का अपसाइड मूवमेंट लगभग दो सौ तैंतीस रुपये तक के लेवल आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकते हैं। और अगर किसी कारण से स्टॉक में गिरावट देखने को मिलती है तो लगभग एक सौ चवालीस रुपये तक ये स्टॉक जा सकता है, यानी कि करंट लेवल से लगभग अठारह परसेंट की गिरावट हमें शेयर के अंदर देखने को मिल सकती है। तो बड़ी हलचल के लिए तैयार हो जाइएगा, क्योंकि स्टॉक के अंदर एक अच्छा खासा मोमेंटम आज तो आपको देखने को मिल चुका है, आगे भी आपको इस खबर के आधार पर एक अपमूव स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकता है। दोस्तों अगर आप नए हैं, डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.